साथियों नमस्कार। साथियों सबसे पहले तो मैं परमपिता परमेश्वर से ये प्रार्थना करता हूँ कि जितने भी कैंडिडेट्स कांस्टेबल का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उनका सभी का सही कुशल एग्ज़ाम हुए और अच्छे से अच्छा नंबर स्कोर कर पाए। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। इस वीडियो में अपन चर्चा करेंगे कि आपको किस प्रकार से अपने आप को अपना हंड्रेड परसेंट देना है, जो आप दो साल तक आपने मेहनत की है उसको आप अच्छे रिजल्ट से किस प्रकार से निकाल सकते हो, उस चीज़ पर अपन चर्चा करेंगे। दोस्तों सबसे फर्स्ट स्टेप होगा आपका घर से निकलते वक्त आप क्या काम करना चाह रहे हो। तो घर से निकलते वक्त आपको सबसे पहले काम करना है अपने माता पिता का आशीर्वाद, क्योंकि आशीर्वाद एक ऐसी चीज़ होती है जिसकी बदौलत ही आदमी कहीं आगे बढ़ जाता है, और जो आदमी अगर आशीर्वाद नहीं होता उनके साथ तो आगे बढ़े भी वापस पीछे पड़ जाते हैं। तो दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात है, घर से निकलें आशीर्वाद लेके ही निकलें, और अगर आप बाहर तैयारी कर रहे हैं तो घर वालों से कनेक्ट हो जाएं फ़ोन पे, और उनसे बात करने के बाद में ही आप हैं जो अपना एग्ज़ाम सेंटर्स के लिए निकले वहाँ से। सेकंड स्टेप पे अपन चल रहे हैं तो सेकंड स्टेप पे अपना होना चाहिए आपका सबसे मेन चीज़ है, आप अपने टाइम शेड्यूल के हिसाब से सबसे पहले आपको पहुंचना है, और उसके बाद में सबसे पहले आपको टाइम शेड्यूल के हिसाब से आप पहुंच जाओगे तो वहां पे आप नो टेंशन हो जाओगे अपने Exam centre पर पहुंचने के बाद में। सबसे फर्स्ट में आपको एंट्री लेनी है, और फिर जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो है कि आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ हंड्रेड हंड्रेड से हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस के साथ आपको अपना पेपर देना है। चूँकि अगर वहाँ पे कॉन्फिडेंस लेवल आपका लो हो जाता है तो आप कहीं ना कहीं नुकसान के भागीदार हो सकते हो। तो ये चीज़ मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाह रहा हूँ, किन किन टिप्स की आपको ध्यान रखना है, किस प्रकार से आपको पेपर हल करना है, वो अपन वीडियो में आगे चर्चा कर रहे हैं। यहाँ पे आपका कॉन्फिडेंस लेवल है काफ़ी ऊपर होना चाहिए, और आप बिल्कुल भी वहाँ पे बिल्कुल भी डिप्रेशन में ना जाएं, क्योंकि अगर आप थोड़ा बहुत भी वहाँ पे डिप्रेशन में जाते हो तो आपकी बहुत बड़ी नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो इस वजह से आप Exam centre में बैठे हो तो वहाँ पे आपके हज़ारों कॉम्पिटिटर आपके साथ बैठे हैं। तो ओ एम आर सीट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, एक गलती आपकी पूरी दो साल की मेहनत है उस पर पानी फेर सकती है। तो ओ एम आर सीट में कुछ भी गलती ना करें। अगर आप कोई भी गलत वर्ड भर रहे हो, वाइटनर यूज कर रहे हो, तो वो आपकी ओ एम आर सीट डिलीट हो जाएगी। तो आप वहाँ पे संयम बनाए रखें। जो चीज़ नहीं आ रही है वो आप अपने एग्जामिनर से पूछ सकते हैं, गलती करने से बेस्ट होगा। तो ओ एम आर में गलती ना करें।
सेकंड में आता है, सबसे ऊपर नाम का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आपको अपना नाम कैपिटल, जो कैपिटल लेटर होता है उसमें लिखना होता है। अगर आप यहाँ पे स्मॉल लेटर में लिखते हो तो वो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है, क्योंकि स्मॉल लेटर वाले हैं यहाँ पे मान्य नहीं होते हैं। तो यहाँ पे आपको कैपिटल लेटर में लिखना होता है। अपने कैपिटल लेटर में और आपके नाम के बीच में स्पेस है तो वो चीज़ भी ज़रूरी है, नाम के बीच वाला स्पेस है वो भी आप दें। जिस प्रकार से आप यहाँ पे कैपिटल लेटर में देख रहे हो और आपके नाम के बीच में स्पेस दे रखा तो आपको नाम के बीच में स्पेस देना है, वहाँ पे आपको नीचे भी स्पेस छोड़ना है और ऊपर भी आपको सारी चीज़ें स्पेस के रूप में छोड़नी ही छोड़नी है, क्योंकि स्पेस से ही आपका जो कंप्यूटर से कोडिंग के हिसाब से कॉपी चेक होगी तो वहाँ पे स्पेस में ही आपका होगा। अगर आप स्पेस नहीं दोगे तो इस वजह से भी कॉपी रिजेक्ट होने के काफ़ी चांसेज हो जाते हैं। काफ़ी चांसेस नहीं, हंड्रेड परसेंट रिजेक्ट होती है। अगर आप स्पेस नहीं दे रहे हो, आपके नाम के बीच में स्पेस है और स्पेस नहीं दे रहे हो तो हंड्रेड परसेंट कॉपी रिजेक्ट हो जाएगी। स्पेस का विशेष ध्यान रखें। स्पेस के बाद में आपको जिस प्रकार से इसमें भरा हुआ है उस प्रकार से आपको पूरे जो भी खाने होते हैं उनको कंप्लीट रूप से आपको गोल करना है। और गोल जो पेपर है आप ओ एम आर सीट है उस पर ज़्यादा पेपर इसका ख़राब ना होना चाहिए। आप इतने ज़ोर से कर दो जो छेद आर पार हो जाए। छेद आर पार होने का तो कोई ऑप्शन नहीं है। अगर छेद आर पार हो गया तो वो भी रीड नहीं कर पाएगा, कंप्यूटर है रीड नहीं कर पाएगा, तो उस वजह से भी डिलीट हो सकती है ओ एम आर सीट। तो छेद भी आर पार नहीं होने चाहिए और ज़्यादा प्रेशर देना नहीं है। Normal normal only for black हो जाने चाहिए, जो होल होते हैं वो ब्लैक हो जाने चाहिए। सेकंड वाला है जो रोल नंबर है उसके खाने, हमेशा रोल नंबर पीछे से स्टार्ट करें, दो दो अंक लें और पीछे से भरना स्टार्ट करें, क्योंकि अगर रोल नंबर का खाना एक एक्स्ट्रा हो जाता है तो यहाँ पे आपकी ओ एम आर सीट डिलीट हो जाएगी। अगर आप शुरू से शुरू कर रहे हो ओ एम आर भरना, ये भी सबसे बड़ा रीज़न हो सकता है। ओ एम आर पीछे के अंकों से शुरू करें, अगर खाना एक एक्स्ट्रा है तो आगे उसमें शून्य आ जाएगी, अगर पीछे शून्य लगाते हो O M R sheet delete हो जाएगी। तो इस चीज़ का ख़ास तौर पर आपको ध्यान रखना है। जो रोल नंबर है वो पीछे से भरने स्टार्ट करने हैं, तो रोल नंबर का पीछे से भरना स्टार्ट करना है। ओ एम आर सीट पर फालतू के जो भी आप इस पर अगर स्क्रैच कर रहे हो या पेन का यूज़ कर रहे हो तो वो भी सबसे गलत बात है, क्योंकि इस चीज़ से भी ओ एम आर सीट है वो डिलीट हो जाती है। फालतू का स्क्रैच ओ एम आर सीट के ऊपर ना करें, बिल्कुल भी ना करें, फालतू का स्क्रैच करना ही नहीं है।
ओएमआर को अगर मोड़ रहे हो तो ये सबसे बड़ी गलती है, ओएमआर को ना मोड़ें। मोड़ने से भी ओएमआर सही तरीके से रीड नहीं हो पाएगी और वो आपकी ओएमआर सीट डिलीट हो जाएगी। ये तो हुई आपकी ओएमआर सीट भरने की खास टेक्निक, सबसे खास टेक्निक जो इस चीज़ का यूज़ करेंगे तो आपकी ओएमआर सीट अच्छे तरीके से भर ली जाएगी। अगर इसमें आप मिस करोगे तो ओएमआर सीट डिलीट हो जाएगी, दो साल की मेहनत पानी में चली जाएगी। गोले को इतना गाढ़ा मत भरिए कि ओएमआर सीट फटने की स्थिति में आ जाए। याद रखिए कि सीट को किसी भी तरह का नुकसान पहुंचने का मतलब है ओएमआर सीट का रिजेक्शन। परीक्षाओं में बुकलेट सीरीज एक ऑप्शन ओएमआर सीट में भरना होता है। जो बुकलेट सीरीज क्या होता है अब ये भी आपको नहीं मालूम। बुकलेट सीरीज क्या होता है, बुकलेट आपका पेपर बुकलेट आता है, वो बुकलेट सीरीज है। तो बुकलेट को भरने में कोई जल्दबाजी ना करें। आपको परीक्षण पुस्तिका, जो आपको परीक्षण पुस्तिका मिल जाए तो उस पर लिखी हुई सीरीज को ही ओएमआर सीट में लिखें और संबंधित गोले को भरें। बुकलेट भरने में जल्दबाजी कर रहे हैं तो ये ओएमआर सीट डिलीट होने का ये भी एक ऑप्शन हो सकता है। बुकलेट भरने में जल्दबाजी कतई नहीं करनी है, क्योंकि बुकलेट पेपर देने के बाद में भरी जाती है, पहले बुकलेट भरना ही नहीं है। यहाँ पे मैं आपको पहले भी ये चीज़ बता चुका हूँ कि आपको थोड़ी बहुत रिस्क लेना ज़रूरी है। फर्स्ट स्टेप आता है पचपन प्लस, पचपन प्लस हंड्रेड परसेंट श्योर, पचपन प्लस रनिंग। उसके पास कुछ भी नहीं है, एनसीसी और कुछ भी नहीं है तो भी श्योर है। यहाँ पे सेकंड स्टेप तक भी आप अगर एनसीसी है तो काफ़ी हद तक आप श्योर हैं, लेकिन यहाँ पे आठ से चौदह परसेंट तक पहुँच जाते हैं लड़के। थर्ड स्टेप पे है तो यहाँ पे आपको थोड़ी बहुत तो रिस्क लेना ही लेना है, क्योंकि थोड़ी बहुत रिस्क के बिना यहाँ पे पार पड़ने वाली नहीं है। यहाँ पे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, पच्चीस से तीस क्वेश्चंस के ऊपर है, आपको गेम खेलना ही खेलना पड़ेगा। और उसमें दो नेगलेक्ट करने के बाद में दो है वो सेलेक्ट कर लेना, और सेलेक्ट में से आपके सही होने के चांसेस सबसे ज़्यादा हो जाते हैं। तो यहाँ पे दो ऑप्शंस नेगलेक्ट करें और दो सेलेक्ट करें, उसके बाद में ही आंसर देना है। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखें और इस स्ट्रेटजी के आधार पे ही पेपर में आगे बढ़ें। और ज़्यादा आपको डिप्रेशन में जाने की ज़रूरत नहीं है। जो कंफर्ट जोन है वो कहीं ना कहीं यहीं पे अटकने वाला है। इस टाइम पे कोरोना और लॉकडाउन की वजह से काफ़ी लड़के हैं, उनकी तैयारी काफ़ी कम है और कोचिंग सेंटर्स है वो भी बंद पड़े हैं, लाइब्रेरी संस्थान है वो भी बंद पड़े हुए हैं। तो इस वजह से आपको ज़्यादा से लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा लोड लोगे ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। तो ये चीज़ आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हो, इस चीज़ से ज़्यादा अगर आप आपके पास है कुछ तो आप बहुत अच्छे हो, अगर इस लेवल पे है तो भी आप ऑलमोस्ट सेफ हो आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग। अगर आप इससे नीचे हो तो ही अपनी रिस्क लें।
तो यहाँ पे जनरल 55 प्लस, जो 55 प्लस है वो कोई भी कैटेगरी का हो, 55 प्लस से तो ज़्यादा ऑप्शन ही नहीं है, तो 55 प्लस तो कोई भी होना चाहिए, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं। सेकंड ओबीसी तो 53 के समथिंग इसमें रहने वाला है, ज़्यादा इसमें भी कुछ है नहीं। तो इस टाइम पे तैयारी का भी काफ़ी असर पड़ा है, तो 53 के आलमोस्ट ही इसमें रहने वाला है। एमबीसी 52, 53 जो भी आप मान लो आलमोस्ट बराबर सा ही रहता है इनमें भी, दोनों में जो कट ऑफ का जोन है वो इनमें बराबर सा ही रहता है। 48 और 45, तो 48 45 है वो कहीं ना कहीं नीचे वाली कैटेगरी एससी एसटी वाली कैटेगरी होती है, उनके लिए ये वाला जोन अच्छा रहेगा और इसी इससे ज़्यादा उनकी जाती नहीं है। कोई सी भी आप वैकेंसी आप उठा के देख सकते हो उनके लिए। तो दोस्तों इससे ज़्यादा अगर आप आपके स्कोर कर पा रहे हो तो आपको बहुत बहुत बधाई, और अगर आप कहीं ना कहीं थोड़ा लो पॉइंट पे हो तो आपको कहीं ना कहीं इसमें रिस्क लेने की ज़रूरत ज़रूर पड़ जाएगी, क्योंकि थोड़ा बहुत रिस्क लेना भी ज़रूरी हो जाता है। यहाँ पे कंपटीशन में 17 लाख लड़के भी बैठे हैं, तो उस चीज़ को भी ध्यान में रखना ज़रूरी है।